हेलो दोस्तों, नमस्कार। उम्मीद है आप सभी लोग अच्छे होंगे। आज मैं आपके लिए एनडीए के paper वन ईयर 2022 से एक और क्वेश्चन लेके आया हूँ। ये क्वेश्चन भी हमारी ऑनगोइंग सीरीज जिसमें हम 100 प्रीवियस ईयर को क्वेश्चन प्रेजेंट कर रहे हैं maths के, उसमें एक और क्वेश्चन है। इसमें इन्होंने बोला है find the value of k if होना चाहिए, if the matrix is singular, if the matrix is, for what value of k is the matrix singular. तो हमें ये बताया गया है कि matrix singular है और k की किस वैल्यू के लिए ये matrix singular होगी। हमारे पास चार ऑप्शन है, 0, 1, 2 या एनी real value. तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा आप इस वीडियो को पॉज करिए और एक बार इस क्वेश्चन को खुद सॉल्व करने की कोशिश करिए। उम्मीद है आप सभी ने क्वेश्चन ट्राई किया होगा और कईयों से हुआ भी होगा। जिन जिन्होंने ट्राई किया है उसका सही ऑप्शन डी है। देखिए singular matrix जो होती है, जो singular matrix होती है उसका determinant, अगर ए मेरी singular matrix है तो determinant ज़ीरो होता है। तो अगर ये matrix singular है तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ two cos theta, sorry two cos two theta, two cos two theta और सिक्स। अब यहाँ पे मैं क्या लगवाऊंगा, one minus two sine square theta. हमारे पास एक फॉर्मूला होता है cos two theta is equal to one minus two sine square theta. तो यहाँ पे one minus sine square sine one minus two sine square theta की जगह क्या लिखूंगा, cos टू थीटा। और हमारे पास एक और फॉर्मूला होता है cos two theta is equal to two cos square theta minus one, जो कि यहाँ लिखा हुआ है। इसके बदले में क्या लिखूंगा, cos टू थीटा, और यहाँ पे लिख दूंगा मैं थ्री, यहाँ पे k, यहाँ पे टू के और यहाँ पे वन। अब मैं क्या करूँगा, इसमें से टू फर्स्ट रो से टू कॉमन ले लूँगा। जब मैं फर्स्ट रो से टू कॉमन ले लूँगा तो मेरे पास क्या आ जाएगा, cos two theta, cos two theta और थ्री, और नीचे मेरे पास आ जाएगा cos two theta, cos two theta और थ्री।
जैसा कि हम देख सकते हैं हमारी रो वन और रो टू सेम हो गई। जब रो वन और रो टू सेम हो जाती हैं तो उसका deteminant अपने आप ज़ीरो हो जाता है। इट डज नॉट मैटर कि के की क्या वैल्यू है, as long as it is a real value of k, जब तक के की कोई भी real value है हमारा इस matrix का determinant ज़ीरो आएगा और ये singular ही रहेगी। हमारी row one and row two have become same. The answer is D, any real value. दोस्तों उम्मीद है आपको ये सवाल पसंद आया होगा। ऐसी और सवालों के लिए आप हमारे चैनल को फॉलो करिए, अपने दोस्तों के साथ जो एनडीए की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ भी वीडियो शेयर करिए और इस वीडियो को लाइक करिए। Thank you friends, have a nice day.